उत्रपरदेश के सुल्तानपूर जिले में तीन साल की बच्ची के साथ दरिंदगी का मामला सामने आया है वारदात के बाद भीड ने 23 साल के आरोपी को पकड़ कर पुलिस के हवाले कर दिया पुलिस आरोपी से पूस्ताज कर रही है वहीं मासूम को जिला अस्पताज में भरती करवाया गया है जहां उसकी हालत गंभीर बनी हुई है गटना के वक्त मासूम की मा बच्ची को घर में सुला कर पडोस में शादी कारेकरम में शामिल होने के लिए गई थी मामला कादिपूर कोतवाली शेतर के एक गाव का है बताया जा रहा है कि तीन साल की बच्ची को उसकी मा बिस्तर पर सुला कर पडोस में शादी के कारेकरम में गई थी आरोपो की माने तो रात करीब तीन बजे बेरामा रुफपूर गाव निवासी राजू मासूम के घर में घुसा और दुशकरम को अंजाम दिया इस दुदान मासूम की मा घर पहुची और उसने शोर मचाना शुरू कर दिया इसके बाद आसपडोस के लोग मोके पर जुट गई आरोपी को पकड़कर उसकी पिटाए की गई इसके बाद पूलिस को सूचना देने के बाद आरोपी को पूलिस के हवाले कर दिया गया गाम वालों और पूरिस की मदद से बच्ची को आनन फानन में CIC कादिपूर ले जाया गया जहां डुक्टरों ने बच्ची की हालत गंभीर देख उसे सुल्तान पूर जिला अस्पताल रेफर कर दिया फिलाल मोके पर डीएसपी और कोतवाली कादिपूर के प्रभारी निरिक्षक केके मिश्रा पूरी टीम के साथ स्थिती पर नजर बनाए हुए है बताते चले कि सूचना मिलते ही पूलिस मोके पर पहुची थी बच्ची को इलाज के लिए भेज दिया गया है और आरोपी को हिरासत में ले लि तारित हुआ है तो टतकाल पुलिस घटने स्थाल पर पहुची जो आरोपी उक्थास को पकड़ लिया गया है ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल आइकन को फ्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्स्क्राइब करें थेन्ने वाल अपर्फेक्ट वेन्यू फर वेडिंग, लाँचिंग और पार्टी राजगराना और जोती गार्डन अजेबी बैंक्वेट्स एंटरप्राइब